Lakshmi Niwas Mittal steel magnate की वैश्विक प्रमुखता तक की यात्रा। भारत के स्टील किंगपिन के रूप में जाने जाने वाले Lakshmi Niwas Mittal ने वैश्विक स्टील उद्योग पर एक अमिट छाप छोड़ी है। 15 जून 1950 को जन्मे मित्तल व्यापार जगत के सबसे प्रभावशाली व्यक्तियों में से एक बन गए हैं। यहाँ उनके जीवन, करियर, विवादों और परोपकारी प्रयासों पर करीब से नजर डाली गई है। प्रारंभिक जीवन और प्रमुखता की ओर उदय। एक मारवाड़ी हिंदू परिवार से आने वाले मित्तल की सफलता की यात्रा साधारण जड़ों से शुरू हुई। उन्होंने अपनी शिक्षा कलकत्ता के श्री दौलतराम नोपनी विद्यालय में प्राप्त की और बाद में सेंट जेवियर्स कॉलेज से वाणिज्य में डिग्री के साथ स्नातक की उपाधि प्राप्त की। 1976 में मित्तल ने इंडोनेशिया में अपनी पहली स्टील फैक्ट्री पीटी इस्पात इंडो की स्थापना करके अपनी उद्यमशीलता यात्रा शुरू की। इस कदम से इस्पात उद्योग में उनके उल्लेखनीय प्रक्षेप पथ की शुरुआत हुई। चुनौतियों का सामना करने के बावजूद मित्तल के चतुर व्यावसायिक कौशल ने उन्हें त्रिनिदाद और टोबैगो और आयरलैंड जैसे संघर्षरत इस्पात संयंत्रों को चालू करने में सक्षम बनाया। वैश्विक पदचिह्न का विस्तार। 1990 के दशक और 2000 के दशक की शुरुआत में मित्तल ने दुनिया भर में इस्पात संपत्ति हासिल करके अपने साम्राज्य का विस्तार करना जारी रखा। उनके अधिग्रहणों में कजाकिस्तान, रोमानिया और पोलैंड जैसे देशों में उद्यम शामिल थे, जिससे वैश्विक इस्पात दिग्गज के रूप में उनकी स्थिति मजबूत हुई। विशेष रूप से मित्तल ने 2006 में आर्सेलर और मित्तल स्टील के ऐतिहासिक विलय की योजना बनाई, जिससे आर्सेलर मित्तल दुनिया का सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक बन गया। विवाद और चुनौतियां। अपनी अपार सफलता के बावजूद मित्तल का करियर विवादों से अछूता नहीं रहा है। 2002 में कैश फॉर इन्फ्लुएंस घोटाले में, जिसमें रोमानिया के राज्य के स्वामित्व वाले इस्पात उद्योग को खरीदने के लिए मित्तल की बोली का समर्थन करने वाले पूर्व ब्रिटिश प्रधानमंत्री टोनी ब्लेयर का एक पत्र शामिल था, ने सार्वजनिक आक्रोश फैलाया। इसके अतिरिक्त मित्तल की खदानों में खराब श्रमिक स्थितियों और सुरक्षा मानकों के आरोपों ने उनकी प्रतिष्ठा को धूमिल किया है। परोपकार और सामाजिक प्रभाव। व्यवसाय से परे मित्तल ने परोपकार और सामाजिक कारणों के प्रति प्रतिबद्धता प्रदर्शित की है। उन्होंने ओलंपिक आकांक्षाओं वाले भारतीय एथलीटों का समर्थन करने के लिए मित्तल चैंपियंस ट्रस्ट की स्थापना की, जो भारत में खेल विकास के प्रति उनके समर्पण का उदाहरण है।
इसके अलावा मित्तल के धर्मार्थ योगदान में शैक्षणिक संस्थानों और स्वास्थ्य देखभाल सुविधाओं के लिए महत्वपूर्ण दान शामिल हैं, जैसे LNM institute of information technology और मित्तल Children मेडिकल सेंटर की स्थापना। व्यक्तिगत धन और मान्यता। व्यक्तिगत निवल संपत्ति में उतार चढ़ाव के साथ मित्तल लगातार विश्व स्तर पर सबसे धनी व्यक्तियों में से एक रहे हैं। उनके भव्य निवास और भव्य जीवन शैली ने व्यापक ध्यान आकर्षित किया है, जिससे उन्हें ताज मित्तल की उपाधि मिली है। वर्षों से अपनी संपत्ति रैंकिंग में उतार चढ़ाव का सामना करने के बावजूद व्यापार जगत में मित्तल का प्रभाव निर्विवाद बना हुआ है। पुरस्कार एवं सम्मान। इस्पात उद्योग और परोपकार में मित्तल के योगदान को विभिन्न पुरस्कारों और सम्मानों के माध्यम से मान्यता दी गई है। विशेष रूप से फोर्ब्स और अन्य प्रतिष्ठित संगठनों की प्रशंसा के साथ उन्हें 2008 में भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। निष्कर्ष। इंडोनेशिया में एक छोटी स्टील फैक्ट्री से लेकर आर्सेलरमित्तल के शीर्ष तक का Lakshmi Niwas Mittal का सफर उनकी उद्यमशीलता की भावना और दूरदर्शिता का प्रमाण है। जबकि उनके करियर को जीत और विवादों दोनों से चिह्नित किया गया है, वैश्विक इस्पात उद्योग पर मित्तल के प्रभाव और उनके परोपकारी प्रयासों ने व्यवसाय के दिग्गज और सामाजिक परिवर्तन के चैंपियन के रूप में उनकी विरासत को मजबूत किया है।